विनोद और खाली धरती। एक बार की बात है, एक प्रतिभाशाली वैज्ञानिक थे, जिनका नाम विनोद था। विनोद को दुनिया की हर चीज के बारे में जानने की बहुत उत्सुकता थी। दिन रात प्रयोगशाला में रहकर वे कुछ नया खोजने की कोशिश करते रहते थे। एक दिन विनोद ने एक ऐसी मशीन बनाई जिससे वह दुनिया की किसी भी चीज को नष्ट कर सकता था। उसने इस मशीन को आजमाने का फैसला किया। सबसे पहले उसने अपनी प्रयोगशाला में रखी एक कुर्सी को नष्ट कर दिया। वह कुर्सी कुछ ही पलों में धूल में मिल गई। इस सफलता से उत्साहित होकर विनोद ने एक और प्रयोग किया। इस बार उसने दुनिया के सारे मनुष्यों और जीव जंतुओं को नष्ट कर दिया। एक खाली धरती। जब सुबह हुई तो दुनिया पूरी तरह से खाली थी। कहीं कोई आवाज नहीं थी, कोई हलचल नहीं थी। विनोद ने अपनी खिड़की से बाहर देखा तो उसे एक खाली धरती दिखाई दी। वह अकेला था। अकेलेपन का एहसास। शुरुआत में विनोद को लगा कि उसने बहुत बड़ा काम किया है। अब उसे किसी से डरने की जरूरत नहीं थी। लेकिन धीरे धीरे उसे अकेलेपन का एहसास होने लगा। उसे किसी से बात करने के लिए कोई नहीं था। पछतावा। विनोद को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने समझा कि उसने क्या किया है। उसने दुनिया को तबाह कर दिया था। वह अकेला और उदास हो गया। एक नई शुरुआत। विनोद ने फैसला किया कि वह अपनी गलती सुधारेगा। उसने अपनी मशीन का उपयोग करके कुछ नए जीव जंतुओं को पैदा किया। उसने पेड़ पौधे लगाए और धरती को फिर से हरा भरा बनाया। कहानी का अंत। कहानी का अंत आपके ऊपर है। आप ये तय कर सकते हैं कि विनोद सफल होता है या नहीं। आप ये भी तय कर सकते हैं कि क्या विनोद कभी भी लोगों को माफ कर पाता है या नहीं। कुछ और विचार।